तो आप लोगों ने अक्सर देखा होगा कि जो अदाद के मुक्तिफ सेट हैं उनके लिए अनुक्तिफ आपने हमाल करते हैं लेकिन एक दोस्त ने मुझा मुझसे पूछ था जो कि मेरे साहफ रपड़ाते हैं स्कूल में कि ये जो जो सही अदाद का सैट है इसकी अलामत Z इस्तमाल की जाती है इसकी क्या वज़ा है आईए मैं आज आज आपको इसकी वज़ा बताता हूं कि ये जो लफज Z है ये जर्मन जबान का एक लफज है जैलमी उसका ये मुख़वफ है दरसल और जैलमी का मतलब है किसलिए जो सही अदाद का सैट है उसकी अलामत Z लिखी जाती है शुक्रियों कि नहीं थे भी कि अ कि ब मेरे मेरे मचलन का सी घ्र जाँ भी कि अवज है तいただकि अलामतशby कि अभरवण है है जा ये खाय है ये ये है वार 11 जा इंटीवाह है